दोज़ार चौबीस के संग्राम में वार पलटवार का दौर जारी है चौथे चरंड से पहले यूपे के दो सबसे बड़े विपक्षी चहरों मायवती और अखलेश यादव में ठन गई है दोनों निताओं के बीच ट्वीटर वार चल रहा है ब्यानबाजी चल रही है और सि चौबीस के चक्रवियू में मायवती वर्सिज अखलेश आकाश का डिमोशन अखलेश का इमोशन कहा तो बीजेपी बंपर प्रचार में जुटी है कहा विपक्ष आपस में ही लडाई लड रहा है मायवती ने अपने भतीजे आकाश अनंद से पद क्या वापस लिया सपा और कॉंग्रेस को तगड़ा दर्ध होने लगा पहले अखलेश यादव का बयान सुनिये फिर पूरी कहानी बताते हैं मैं अपील करूंगा समिधान बचाने के लिए लोगतन बचाने के लिए कोई भी अपना बोट खराब न करें भाटी जन्ता पार्टी से सीधा मुकाबला समाजबादी लोग कर रहे हैं मैं तमाम बहुजद समाज के लोगों से और तमाम वो लोग जो बाबा साब के रास्ते पे चलते हैं उन सबसे मैं अपील करता हूँ कि अपना बोट ना खराब करें शुनाओं में लोगतन को बचाने के लिए आकाश आनंद को लेकर सपा बस्पा में चिड़े वाक यूद की शुरुआत अखिलेश यादव के ट्वीट के बाद हुई फिर क्या था मायवती ने भी पलटवार करने में देरी नहीं लगाई अखिलेश यादव ने लिखा था कि विफलता के चलते बीएस्पी संगठन में बदलाव किया गया है तो मायवती ने पलटवार करते हुए लिखा घोर दलित विरोधी सपा को चिंता करने की जरूरत नहीं है अखिलेश यादव ने लिखा कि BSP के परंपरागत समर्थक इंडिया के साथ है तो मायवती ने जवाब दिया कि सपा केवल यादव परिवार की चिंता करे BSP की चिंता की उन्हें जरूरत नहीं अखिलेश यादव ने लिखा कि तीन चरणों में BSP की एक भी सीट नहीं आ रही और चोथे चरण में भी कोई उम्मीद नहीं तो मायवती ने पलटवार करते हुए लिखा कि सपा का चाल चरितर चेहरा जबरदस्त दलित विरोधी है अखिलेश यादव ने लिखा कि बाजी BSP के हाथ से निकल चुकी है तो मायवती ने जवाब दिया कि प्रमोशन में आरक्षन खत्म करने वाली पार्टी को माप करना मुश्किल अखिलेश यादव ने BSP का नाम लिए बिना लिखा कि बोटर अपना वोट खराब ना करें और इंडिया गटवंदन को बोट दें तो मायवती ने पलटवार किया कि जातिवादी सोच के कारण सपा सरकार में जिलों रिश्वी ध्यालों के नाम बदले गए यान समाज के कोडिनेटर रहे आकाश अनंद जी ने बीजेपी के उपर हमला किया यह उनका हमला भाजपा के साथ साथ बसपा को भी नागवार लगा और चुकि बीएसपी का जो लोगों के अंदर परसिप्सन है यही है कि बीएसपी परदे के पीछे से बीजेपी को सपोर्ट क रहे हैं यह किसी भी राजनितिक दल का फैसला होता कि किसको पदाधिकारी बनाना है या हटाना है इस पे समाजवदी पार्टी को कोई टिपली नहीं करनी है लेकिन वह आकाश अनंद जो बसपा के उत्तर दिकारी से वह आकाश अनंद जो लगातार भाजपा से सवाल इसलिए समाजवदी पार्टी लगातार ये सवाल उठा रही है कि भाजपा और बसपा का आगोशित गड़बंदन है बसपा को मानेवर काशी राम जी के बताय हुए रास्टे से बटक चुकी है इसलिए जनता बहुत आस और उमीद के साथ समाजवदी पार्टी के तरफ द देखना होगा मायवदी के इस हमले के बाद सपा की और से क्या जवाब आता है प्यूर रिपोर्ट न्यूजेटीन